नमस्कार, मैं रुस्तम सिंह राणा और आप देख रहे हैं आर न्यूज़। महात्मा गांधी राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना के तहत जो गांव के लोग हैं उन्हें साल भर में सौ दिन की दिहाड़ी देने का एक सरकार का प्रावधान है। और मनरेगा के ही तहत हमने देखा है कि कई सारे गांव के जो प्रोजेक्ट्स हैं, चाहे वो तालाब को लेकर हो या फिर रास्ता की पटान हो, उसको लेकर जो गांव के लोग हैं उनको एक तरह से रोजगार दिया जाता है। और वास्तव में रोजगार कितना दिया जाता है ये तो गांव के लोग ही बता पाएंगे। आज हम यहाँ पर देखा, हमने देखा कि यहाँ पर कुछ महिलाएं मनरेगा के तहत दिहाड़ी मजदूरी कर रही थीं। उनसे हमने सोचा कि वास्तविकता क्या है वो पूछी जाए। तो आइए अब जानते हैं कि आखिर जो वास्तव में सौ दिनों की रोजगार गारंटी योजना है सरकार की, क्या वो इन्हें मिल पा रही है या नहीं मिल पा रही है। आप देख रहे हैं इनके हाथों में फड़वा है और ये रोड जो है ये चौड़ीकरण का काम हो रहा है और इस पर पटाई भी हो रही है। तो ये महिलाएं वो काम कर रही हैं। सरकार जिस तरह से सौ दिन का एक रोजगार गारंटी योजना देती है, क्या आप लोगों को सौ दिनों काम मिल पा रहा है यहाँ पर?
नहीं।
सौ दिन का काम नहीं मिल रहा है?
नहीं मिल पा रहा।
कितने दिन साल में कितने दिन आप लोग काम करते होंगे?
मुश्किल से पाँच छः दिन।
मुश्किल से पाँच, ये क्या सही कह रही हैं, मुश्किल से पाँच छः दिन काम?
हाँ इतना ही मिलता है या थोड़ा ज़्यादा दस भी दस बारह दिन तक भी हो जाता है।
कहाँ सौ दिन और कहाँ दस बारह दिन, मान के चलिए ये दस बारह दिन ही अधिक से अधिक अगर काम मिलता है तो कहाँ सौ दिन और कहाँ दस बारह दिन। आ, और जिस तरह से जो मानक है सरकार के, और भी मानक हैं, चाहे वो दिहाड़ी को लेकर है, कितने रुपए दिहाड़ी मिलती है?
अभी तो दो सौ तेरह बताया है इस साल और दो हज़ार बीस में क्या था उसमें तो दो सौ दो ही बताया था।
यानी दो सौ तेरह रुपये बढ़ा दी गई है ये जो बता रही हैं। और आप ये बताइए किस तरह से आपको पैसे मिलते हैं? क्या आपके खाते में पैसे आते हैं या फिर आ, क्या प्रोसेस होता है, क्या तरीका होता है आपको दिहाड़ी देने का?
खाते में आते हैं पैसे।
डायरेक्ट खाते में आते हैं?
हाँ डाल खाते में डाल देती हैं ये।
अच्छा, तो फिर एक कई से मैंने ये भी सुना था कि खाते में पैसा आ जाता है तो जो स्थानीय चाहे ग्राम प्रधान हो या जो भी काम करा रहा हो, ठेकेदार हो, वो पैसे निकलवाता है और वो फिर मजदूरी देता है, ये भी है क्या?
हाँ। किसी को दे देते हैं तैसी जो कि वो ना हो पाते तो। हाँ हाँ जॉब कार्ड नहीं बनते हैं तो।
अच्छा, तो जॉब कार्ड
हाँ। कोई रुक जाते हैं पैसे। तैसी पैसे एक आध दिहाड़ी रुक जाती हैं। हाँ सभी ना मिल पाते हैं कोई के मिल पाती हैं।
अच्छा, और आप ये बताइए समय से दिहाड़ी मिलती है आपको? समय से दिहाड़ी मिल जाती है क्या?
क्या बनती है समय से?
लेट?
समय से नहीं मिलती तो अबले जब काम हो जाता अब काम पूरा हो जाता तालाब में भी हो जाता और जे रोड भी पड़ जाती। अब जो रोड में लाइट कर दिए हैं और तालाबों में अब क्या होगा? बरसात आ जाएगी।
देखिए इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य ये है कि एक तो जो यहाँ पर महिलाएँ काम कर रही हैं उनकी एक सुरक्षा की दृष्टि से ताकि इन्हें किसी प्रकार की हानि ना पहुँचे। तो हम ना तो इनके गाँव का नाम ज़ाहिर कर रहे हैं और ना ही इनकी पहचान एक तरह से ज़ाहिर कर रहे हैं। लेकिन ये इस वीडियो का उद्देश्य ये है कि वास्तव में जो सरकार द्वारा योजनाएँ जो ग्रामीण तक पहुंचाई जाती हैं वो यहाँ पर मिलती हैं या नहीं मिलती हैं। तो इस वीडियो का उद्देश्य यही है बनाने का। जॉब कार्ड यहाँ पर जॉब कार्ड सब लोगों के बने हैं क्या?
नहीं मेरा नहीं बना है मेरे ससुर के नाम से है।
अच्छा तो ये जॉब कार्ड बनाने की प्रक्रिया एक तो सब लोगों के जॉब कार्ड बनने चाहिए ग्रामीण लोगों के जिनके पास रोज़गार नहीं रहता है। ज़ाहिर सी बात है गाँव के लोगों के पास इतना रोज़गार नहीं रहता है तो जॉब कार्ड जो है बनना चाहिए हर एक व्यक्ति का। और दूसरा चीज़ जिस तरह से आप बता रहे हैं कि जो एक तरह से पैसा जो है वो सही से पहुँचता है या नहीं पहुँचता है या दिहाड़ी टाइम पर मिलती है नहीं मिलती है उसको लेकर भी कुछ लोग कह रहे हैं नहीं मिलती है आप क्या कहेंगे?
मिलती है लेट
मिलती है लेट मिलती है।
लेट मिलती है हालाँकि मिलती है लेकिन लेट मिलती है। आ, लेकिन जो इनका ये कहना है कि जो सौ दिन का काम हमें केवल दस बारह दिन ही दिए जाते हैं। और बताइए और किस किस तरह की परेशानी आती है यहाँ काम करते करते आ, करते समय? क्योंकि कुछ लोगों के लिए पैसा बहुत महत्वपूर्ण है आप लोग पैसे ही कमाने यहाँ पर आते हैं रोज़गार के तहत। आ, तो क्या समय पर पैसा मिलता है या समय पर जैसा आपने बताया कि समय पर पैसा तो नहीं मिलता और क्या और किसी प्रकार की दिक्कतें होती हैं?
वो पैसे भी नहीं आते हैं कई लोगों को तो पैसे भी नहीं आए अभी तक हो गए हैं दो तीन साल वो रुक गए हैं और कहती हैं तो कहते हैं कि अभी आएँगे आएँगे ऐसे बोल देती हैं। अब आए पता नहीं कब तक।
तो ये देखिए पैसे भी यहाँ पर डिले हो जा रहा है और पैसे भी लोगों को नहीं मिल पा रहे हैं दो दो साल हो गए हैं जिस तरह से ये महिलाएँ बता रही हैं। तो एक तरह से ये जो है व्यवस्था मनरेगा के तहत जो काम दिया जाता है इन्हें वो एक तरह से सौ दिन की गारंटी जो इन्हें मिलनी चाहिए वो मिलनी चाहिए। दूसरा ये कि जो पैसा है इनकी दिहाड़ी मजदूरी है वो समय पर मिले और यही चाहिए होता है जिस तरह से ताकि इनकी भी जो व्यवस्था है इनकी जो अर्थव्यवस्था है वो भी सुचारू रूप से चलती रहे। और और भी आप लोग क्या कहना चाहेंगे? सरकार से कुछ मांगे हैं आप लोगों की?
मांगे क्या वही सौ दिहाड़ी मिल जाए वही बहुत हमारे लिए तो। अब वो मिलती ही नहीं है दस बारह मिल जाती हैं।
तो सौ दिहाड़ी अपने आप में एक बहुत अगर इनकी इनके सौ दिहाड़ी मिल जाएगी तो इनका एक तरह से जो अर्थव्यवस्था है या जो इनकी एक आर्थिक स्थिति है उसमें कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा सुधार आएगा। अपने बच्चों को ये लोग पढ़ा पाएँगे अपने और भी इनके जो कई सारे काम हैं, क्योंकि गांव के लोगों के पास इतने आर्थिक साधन नहीं होते हैं जिस तरह से वो अपनी आर्थिक उन्नति को कर पाएँ, लेकिन जो रोजगार गारंटी योजना है सरकार के तहत जो दी जाने वाली, अगर वही सही से इन्हें मिल जाए तो इनका काम या इनकी जो अर्थ आर्थिक स्थिति है उनमें बहुत ज़्यादा सुधार आएगा। यही इनकी मांग है। आप देख रहे थे आर न्यूज़ और हमारे साथ बने रहिए, देखते रहिए आर न्यूज़।